नमस्ते, Jnry Kitchen में आपका स्वागत है और मैं लेके आई हूँ आज आपके लिए सरसों के साग की रेसिपी। सरसों के साग को हम बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से बनाएंगे और मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से ये सरसों का साग बनाना बताऊंगी और सरसों के साग के कलर को कैसे मेंटेन रखा जाए वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। और तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सरसों का साग, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो इसके लिए सरसों के साग के लिए मैंने लिया है एक बंडल पालक का, दो बंडल सरसों के और थोड़ी सी मैंने मेथी के पत्ते लिए हैं। और आप इसके साथ में बथुआ भी ले सकते हैं, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इसके साथ में। तो जो भी अवेलेबल है हरे हरी पत्तियाँ वो आप सब ले लें। और इस तरह से हमको बड़े से बर्तन में गहरे पानी में इन सबको अच्छे से वॉश करना है तीन से चार बार, क्योंकि इसमें बहुत सारी मिट्टी होती है। तो इस तरीके से आप नल के नीचे अच्छे से वॉश कर लें इसको, तीन से चार बार इस प्रोसेस को करें और इस तरीके से एक एक बार धो के निकालते रहे ऊपर से पत्ते और वो पानी ड्रेन कर दे, क्योंकि इसमें बहुत मिट्टी आती है। देखिए इस तरीके से, तो मैंने इस तरीके से प्रोसेस को तीन से चार बार कर लिया है। तो हमने साग को अच्छे से वॉश कर लिया है गहरे पानी में और इसको अभी एक तरफ रखते हैं और हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो मैंने गैस पे एक बर्तन चढ़ा दिया जिसमें मैंने तीन से चार गिलास पानी डाल दिया और वन टीस्पून के लगभग शुगर डाली है और थोड़ा सा मैं दो चुटकी भर बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। ये हम हमारे साग को ग्रीन रखने के लिए, पत्तियों को ग्रीन रखने के लिए कर रहे हैं। तो अब इसको चम्मच से हिला देंगे, इससे हमारा कलर मेंटेन रहेगा साग का। तो अब हम जितना भी साग है सारा दबा दबा के इसमें डाल देंगे बर्तन में। तो बर्तन थोड़ा सा बड़ा ले अच्छे से, ताकि आपका साग पूरा अच्छे से जा सके अंदर और टेंशन ना ले। थोड़ी देर में ये साग नरम होते ही सब अंदर चला जाएगा, तो चम्मच से दबाते रहे और जैसे ही एक उबाल आ जाए उसके बाद में आपको इसको गैस को बंद कर देना है। हमको ज़्यादा साग को पकाना नहीं है। तो ये एक उबाल आ गया था तो मैंने गैस बंद कर दिया है। अब मैं इसको चम्मच से दबा के और थोड़ी देर में इसको बाहर निकाल लूँगी, ताकि पत्तियों को ज़्यादा बॉईल नहीं करना है हमको। ये देखिए नरम होते ही मैंने पत्तियों को बाहर निकाल दिया है इस तरीके से। और ये पानी भी हम आगे सब्जी में काम में लेंगे, तो इसको फेंकना नहीं है आपको। अब हम साग को सीधा ठंडे पानी के नीचे ले जाएंगे और इसके ऊपर ठंडा पानी डाल देंगे। ग्रीन लीव्स पे ठंडा पानी डालने से ये होता है कि जो इसका कुकिंग प्रोसेस चल रहा होता है वो वहीं पे बंद हो जाता है, ऑफ हो जाता है और हमारा कलर मेंटेन रहता है ग्रीन लीव्स का। तो आप इसके ऊपर ठंडा बर्फ़ का पानी भी डाल देंगे तो वो भी बहुत बेस्ट होगा। अब ये हमने इसको ठंडे पानी के नीचे से निकाल लिया है और अब हम इनको मिक्सी में पीसेंगे। तो हमने जो पानी जिसमें उसको उबाला था उसी पानी को हम यूज़ करेंगे। तो पानी को भी ठंडा करके यूज़ करें और साग को भी ठंडा करके। मुझे वीडियो के लिए करना था तो मैंने थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल दिया, लेकिन आप इसको मिक्सी में ठंडा करके चलाएं और इस तरीके से थोड़े थोड़े साग को मिक्सी में पीसते जाए, जैसे भी आपका जार है मिक्सी का, छोटा बड़ा। और ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है हमको।
हल्का सा दरदरा जैसा ही रखना है, बहुत ज़्यादा पेस्ट नहीं करना है उसका। और अब हमने पूरा साग पीस लिया था। अब हम मैंने गैस पे एक बर्तन चढ़ा दिया जिसमें मैं साग बनाऊंगी। तो मैं इसको सरसों के तेल में बना रही हूँ और उसके सरसों के साग का टेस्ट सरसों के तेल में बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही उभर के आता है, क्योंकि सरसों के तेल में भी तीखापन होता है और सरसों में भी। तो सरसों का तेल हमारा गर्म हो गया है। मैंने वन टीस्पून के लगभग जीरा डाल दिया है और मैं इसमें डाल रही हूँ तीन से चार सूखी हुई लाल मिर्ची और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल दी मैंने। और ये डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक कटे हुए और सबको अच्छे से हम भून लेंगे। तो एक मिनट हम इसको अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ये टू टेबल स्पून के लगभग अदरक लहसुन का पेस्ट है, वो भी हमने इसमें डाल दिया है। और सर्दी में ये सभी चीज़ें, सरसों का साग, अदरक लहसुन, ये बहुत ही हमारे सेहत के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। तो अब हम इसके अंदर डेढ़ टेबल स्पून के लगभग मक्की का आटा डालेंगे। मक्की का आटा हमारे सरसों के साग को बहुत ही अच्छी बाइंडिंग देता है, जिससे हमारा सरसों का साग बिखरा बिखरा सा नहीं रहता, एकदम गुथा हुआ ग्रेवी जैसा रहता है। और हम इतना ही डालेंगे इसके अंदर, नहीं तो जब हम सरसों के साग को पतला करेंगे तो सरसों का साग हमारा बर्तन में चिपकने लग जाएगा और ओनली मक्की के आटे का ही टेस्ट आएगा। तो हमको इतना ही डालना है इसके अंदर और इसको भी अच्छे से भून लेंगे ताकि मक्की के आटे का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो इसको भी प्याज अदरक लहसुन के साथ में हम अच्छे से भून लेंगे। तो मैंने इसको एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लिया है। अब हम इसके अंदर अपना सरसों का साग डाल देंगे जो हमने पीस के रखा था। तो ये देखिए, आपको सरसों का साग का कलर दिख रहा होगा कितना अच्छा आया हुआ है इसका कलर। हमने इसको बॉईल किया है, हमने इसको मिक्सी में पीसा है। तो इसको भी अच्छे से मिला लेंगे हम। अब हम इसके अंदर नमक डालेंगे। तो नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डालें, नमक ध्यान से डालें क्योंकि हरी सब्जियों में नमक बहुत जल्दी से तेज़ हो जाता है। तो नमक आप चख के डालें। और तो ये जो पानी है जिसमें हमने अपने साग को बॉईल किया था उसको आपको फेंकना नहीं है, इसको हम काम में लेंगे। तो हम इसको हमारे साग को पकाने में काम में लेंगे। तो हमने इसमें पानी डाल दिया है सरसों के साग के अंदर और इसको हम थोड़ा सा पतला करेंगे। तो जैसे आपको सरसों के साग को पतला करना है उसके हिसाब से ये पानी आप इसमें यूज़ करते जाए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है हमको सरसों के साग को। और इसको सात से आठ मिनट तक अच्छे से पकाए धीमे धीमे आँच पे। और अब मैंने छौंक लगाने के लिए पैन चढ़ा दिया गैस पे और उसके अंदर मैंने एक बड़ा सा पीस बटर का डाल दिया है। तो आप जितना बटर पसंद करते हो उतना डाल दें। और बटर गर्म हो गया है, मेल्ट हो गया है, तो मैंने गैस बंद कर दिया है। तो आपको गैस बंद कर देना है ताकि बटर जले नहीं, क्योंकि बटर बहुत जल्दी जल जाता है। और उसके बाद में मैंने दो रेड चिली डाल दी है इसके अंदर। तो अब हम ये अपना तड़का तैयार कर रहे हैं। उसके साथ में मैंने तीन से चार बारीक कटे हुए गार्लिक के पीसेस डाल दिए अंदर। चाकू की मदद से मैंने इनको छोटा छोटा पीसेस में काट लिया था। इससे ये होगा कि जब हम ये तड़का डालेंगे तो हमारे जो सरसों के साग के अंदर जो गार्लिक के जो क्रंच होंगे छोटे छोटे, वो बहुत ही अच्छे लगेंगे बटर के साथ में।
तो अभी गर्म है हमारा बटर तो हमारा ये प्रोसेस हो जाएगा आसानी से, हमको गैस ऑन रखने की ज़रूरत नहीं है। और मैंने इसमें डाल दिए वन टीस्पून के लगभग रेड चिली। तो इसको भी हम बटर के साथ में अच्छे से मिला लेंगे। और जैसे हमारा तड़का ये तैयार है, इसको हमको फटाफट करना है और फटाफट हम हमको इसको सरसों के साग के अंदर डालना है। इस तरीके से देखिए, तो देखिए बहुत ही अच्छा कलर लग रहा है, ऊपर येलो सा तड़के का कलर और नीचे हमारा ग्रीन कलर सरसों का साग का जो कलर है। गैस हमने ऑफ कर दिया है और हम अब तड़के को अच्छे से मिला लेंगे अपने साग में। इसके बाद में हमको ज़्यादा नहीं पकाना है इसको बिल्कुल भी। तो गैस ऑफ करने के बाद में इसको अच्छे से मिला लेंगे तड़के को अपने साग में, ताकि हमारे साग में भी बटर का बहुत अच्छा टेस्ट आए और जो हमने छोटे छोटे गार्लिक के पीसेस डाले उसका भी बहुत ही अच्छा क्रंची टेस्ट आए। तब हम सर्व करने के लिए अपने बाउल में ले लेंगे इसको साग को और हम उसको सर्व करेंगे बटर के साथ में। तो मैंने एक छोटा सा बटर का पीस रख दिया इसके ऊपर, तो वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा हमारे साग के साथ में। और ये आप रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ में खाइए, बाजरे की रोटी के साथ में खाइए, जिसके साथ खाना चाहिए उसके साथ खाए। पर इसका असली टेस्ट तो मक्की की रोटी के साथ ही आता है सरसों का साग का। तो सरसों के साग के बिना मक्की की रोटी और मक्की की रोटी के बिना सरसों का साग अधूरा सा लगता है। तो आप इसको बनाइए और मक्की की रोटी के साथ में इस विंटर एंजॉय कीजिए। तो आपको ये सरसों के साग की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे भी और अच्छी अच्छी रेसिपी मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्ते।